जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत है VJ ONLINE CLASSES में। साथियों, कक्षा 11 के लिए पाठ्य पुस्तक यानी कि भारत भौतिक पर्यावरण। तो गाइस देखिए, फर्स्ट चैप्टर 11th class के लिए स्टार्ट कर रहा हूँ मैं। ये देख रहे हैं आप, देखिए पर्वत, पहाड़, वोल्केनो यानी कि ज्वालामुखी कैसे फटते हैं ज्वालामुखी, तो ये चित्र में आपको दिखा रखे हैं। तो ज्वालामुखी इस टाइप से फटते हैं, यानी कि आग उगलते हैं। ठीक है, ज्वालामुखी कई प्रकार के होते हैं, तो इसका डिस्क्रिप्शन आपको आगे देखने को मिलेगा। नदियाँ, ड्रेनेज कैसे बहते हैं, कहाँ से बहते हैं, ये सब आपको आगे देखने मिलेगा। ठीक है गाइस, पर्वत पहाड़ कैसे बनते हैं ये भी आपको आगे देखने मिलेगा। ठीक है, इसके बारे में भी डीपली मैं आपको समझाऊंगा। तो गाइस देखिए, ये वोल्केनो जो दिखाई दे रहा है आपको, ये वोल्केनो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। जैसे कि वोल्केनो आपने दे रखा है, मैं थोड़ा सा इसके बारे में डिस्क्रिप्शन कर देता हूँ। यानी कि देखिए, जापान का एक फ्यूजियामा पर्वत जो हमेशा उससे ज्वालामुखी फूटता रहता है और जापान के लोग उसको देवी देवता मान के उसकी पूजा करते हैं। ठीक है गाइस, तो वोल्केनो बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं, कहाँ कहाँ आते हैं। और जापान संसार में एकमात्र ऐसा देश है जहाँ हमेशा ज्वालामुखी फटते रहते हैं और भूकंप आते रहते हैं। लेकिन फिर भी वो विश्व में यानी कि महाशक्ति के रूप में और विकसित देश के रूप में अपने आप को बनाए हुए हैं। ठीक है गाइस, तो देखते हैं आगे चलते हैं हम 11th class के लिए जो टॉपिक्स हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे, यानी कि फर्स्ट चैप्टर। तो देखते हैं फर्स्ट चैप्टर। तो देखिए अध्याय फर्स्ट। ठीक है गाइस, 11th class का अध्याय फर्स्ट आपके सामने है। तो देखते हैं अध्याय फर्स्ट क्या है। तो गाइस अध्याय फर्स्ट है भारत-स्थिति। भारत-स्थिति। तो देखिए भारत यानी कि इंडिया, ठीक है, हिंदुस्तान। स्थिति, स्थिति मीन्स है लोकेशन, हम इंग्लिश में कहेंगे लोकेशन। ठीक है, इंडिया की लोकेशन। तो इंडिया की लोकेशन के बारे में हम पढ़ेंगे, जानेंगे इंडिया की लोकेशन है क्या। ठीक है गाइस, तो देखिए इंडिया की लोकेशन है क्या, हम उसके बारे में जानेंगे।
तो देखिए गाइज, आपके सामने फर्स्ट चैप्टर का यानी कि भारत-स्थिति, इंडिया लोकेशन। तो देखिए पिछली कक्षाओं में आप भारत का मानचित्र देख चुके हैं, तो आपने भारत का मानचित्र सभी ने देखा होगा। ठीक है गाइज, अब आप भारत के मानचित्र एक दशमलव एक पॉइंट को जरा गौर से देखिए, यानी कि मैपिंग इसमें है, अभी आपके सामने आ रहा है। ठीक है गाइज, इसका अक्षांशीय यानी कि अक्षांशीय, तो जो मैप होते हैं उसमें अक्षांशीय एवं देशांतरीय विस्तार ज्ञात कीजिए, यानी कि हमें अक्षांश और देशांतर रेखाओं का ज्ञान करना है। ठीक है गाइज, ग्लोब जो होता है वो हमारा अक्षांश और देशांतर से बना होता है। कोई भी मैप होता है तो मैप में भी अक्षांश और देशांतर रेखाएं होती हैं। ठीक है गाइज, इनसे ही हम मैप तैयार करते हैं। क्या आप इसके दक्षिणतम और उत्तरतम अक्षांशों तथा सबसे पूर्वी सबसे पश्चिमी देशांतरों को चिन्हित कर सकते हैं, यानी कि दक्षिणतम बिंदु। और गाइज ये I S, P C S, all competition, all competition यानी कि सभी जितने भी कंपटीशन होते हैं, ठीक है, I S, P C S, U P S C, railway, railway, S S C हो, स्टेनो हो, समूह गया हो, कोई भी एग्जाम हो, सबके लिए इम्पोर्टेंट है। तो एलेवेंथ क्लास की आपकी ज्योग्राफी यानी कि भूगोल, ठीक है गाइस, कक्षा ग्यारह की भूगोल फर्स्ट चैप्टर है आपका। तो देखिए भारत का जो अक्षांशीय एवं देशांतरीय विस्तार है वो हमको देखना है क्या है मानचित्र में जाके। ठीक है गाइस, और दक्षिणतम यानी कि दक्षिणतम मतलब लास्टतम बिंदु क्या है जो लास्ट में है, और उत्तरतम अक्षांशों यानी कि उत्तरतम उत्तर बिंदु क्या है और दक्षिण बिंदु क्या है, सबसे पूर्वी सबसे पश्चिमी। तो गाइस चारों बिंदु जो हैं यानी कि सबसे पूर्वी बिंदु, वो सबसे पश्चिमी बिंदु, उत्तरतम बिंदु, दक्षिणतम बिंदु, सारे बिंदु इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम में अक्सर आते हैं गाइज। ठीक है, बोर्ड एग्जाम के लिए भी, टेंथ क्लास बोर्ड एग्जाम के लिए भी अगर ज्योग्राफी आता है तो कभी-कभी ज्योग्राफी में भी पूछ लेते हैं। ठीक है गाइज, टेंथ क्लास में सामाजिक विज्ञान जो होता है, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल, चारों सब्जेक्ट उसमें मिल के एसएसटी सामाजिक विज्ञान बनाते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस। ठीक है, इनको आपने नोट्स बना लेना है और अपनी कॉपी में रख लेना है। और याद करने का तरीका देखिए गाइस, इतिहास भूगोल में बार बार आपको बताता हूँ, कि इतिहास भूगोल बड़े बेवफा हैं, रात को रटे सुबह को सफ़ा हैं। तो हमको रटना नहीं है, हमने समझना है और पढ़ना है और हमने लिखना है। यानी कि नोट्स बनाए आपने और नोट्स बनाने के बाद उनको याद करें। याद करने के बाद एक कॉपी लेने लें और उसमें लिख के देखें। जैसे हम एग्जाम में क्वेश्चन लिखते हैं वैसे ही क्वेश्चन लिख के देखें। विकल्प वाले क्वेश्चन लिख लें, चार विकल्प लग, लिख लें और फिर उसमें टिक लगाएँ। ठीक है गाइज, तो हमें उससे अनुभव होगा, एक्सपीरियंस होगा। और लॉन्ग क्वेश्चन को हम क्वेश्चन लिख के उसका आंसर लिख के देखें, फिर अपनी नोटबुक से अपने अपने नोट्स से उसे चेक कीजिए। ठीक है गाइज, कितना गलत लिखा है कितना सही लिखा है। तो आगे चलते हैं, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये। भारत की मुख्य भूमि उत्तर में कश्मीर से लेकर दक्षिण में कन्याकुमारी तक। अब देखिए भारत की जो मुख्य भूमि है गाइज, तो जो भारत की मेजर लैंड है, मेजर मतलब मुख्य भूमि है, तो मुख्य भूमि जो है भारत में वो कश्मीर से लेकर दक्षिण में कन्याकुमारी तक, यानी कि कश्मीर से लेकर दक्षिण में कन्याकुमारी तक। आपसे कोई मैपिंग पूछता है तो यानी कि कश्मीर से लेकर उत्तर में दक्षिण में कन्याकुमारी तक, पूर्व में अरुणाचल प्रदेश से पश्चिम में गुजरात तक फैली हुई है। यानी कि पूर्व में अगर पूर्व की सीमा की बात करेंगे हम तो अरुणाचल प्रदेश से अरुणाचल प्रदेश से गुजरात तक, यानी कि अरुणाचल प्रदेश पूर्व में और पश्चिम में गुजरात। तो ये हमारे चारों कोने हो जाते हैं, फैली हुई है हमारी जो अक्षांश देशांतरीय विस्तार है, सीमा है। भारत का सीमांत सीमांत सीमांतगत क्षेत्र आगे समुद्र की ओर बारह समुद्री मील लगभग 21.9 किलोमीटर तक फैला हुआ है। अब भारत का जो सीमांत, सीमांत का मतलब जो भारत की सीमा के अंतर्गत आता है, ठीक है गाइज, तो जो भारत की सीमा के अंतर्गत आता है तो वो भारत का समुद्री मील यानी कि समुद्री क्षेत्र कितना है। तो गाइज वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक नंबर विकल्प वाले जो क्वेश्चन आते हैं, आ, कोई भी कंपटीशन हो, ठीक है गाइज, आपने कोई भी मकान बुनियाद पे ही बनेगा, हवा में नहीं बनेगा। इसलिए गाइज प्लीज़ मेरा आपसे विनम्र निवेदन है कि यहाँ से अपने नोट्स बनाइए और उनको एक नंबर के क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन और शॉर्ट क्वेश्चन तैयार कीजिए और आगे बढ़िए। एक एक नंबर के पॉइंट्स बनाइए तो आपको जो है कोई भी दुनिया की ताकत एग्जाम में और किसी भी कंपटीशन में सक्सेसफुल होने से नहीं रोक सकती। ठीक है गाइज, तो यानी कि भारत का सीमांतगत यानी कि भारत भारत में समुद्री मील यानी कि समुद्री जो सीमा है चारों तरफ से वो कितनी है, तो उसका लगभग किलोमीटर दायरा दे रखा है इक्कीस पॉइंट नौ किलोमीटर। ठीक है गाइज, तो इसको आप ध्यान रखेंगे। ठीक है, यानी कि बारह समुद्री मील, वैसे बारह समुद्री मील आंसर में लिखेंगे बारह समुद्री मील, उसके आगे से लिख लेंगे ब्रैकेट में लगभग इक्कीस दशमलव नौ किलोमीटर तक फैला हुआ है। परिवर्तन के लिए बॉक्स देखिए। अब परिवर्तन के लिए हमने क्या परिवर्तन देखा, तो हमें उसके लिए बॉक्स देखना है। ये बॉक्स आपके सामने आ गया है गाइस। तो मानक मील यानी कि मानक, जो मानक स्टैंडर्ड मील होता है तिरसठ हज़ार तीन सौ साठ इंच होता है। समुद्री मील यानी कि ये मानक मील का पैमाना है, स्केल है। समुद्री मील बहत्तर हज़ार नौ सौ साठ होता इंच होता है। एक मानक मील लगभग वन पॉइंट छः किलोमीटर। अब देखिए एक मानक मील, आपसे कोई पूछेगा कि एक मानक मील में कितने किलोमीटर हैं, तो आप बताएंगे एक मानक मील में लगभग यानी कि इतने वन पॉइंट छः किलोमीटर मील होते हैं। ये वन पॉइंट छः किलोमीटर होते हैं यानी कि एक मानक मील में, या one point one point five eight four kilometre होते हैं। तो गाइज वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये सब, इनको आपने याद करना है और अपने नोट्स बनाने हैं। ठीक है गाइज, वन समुद्री मील लगभग एक पॉइंट, अब देखिए समुद्री मील की बात आ रही है कि आपसे भारत की समुद्री सीमा कितने हैं, यानी कि चारों तरफ जहाँ भी है समुद्र है कितना भारत में फैला हुआ है, तो समुद्री मील या समुद्री क्षेत्र कितना है, तो देखिए लगभग वन पॉइंट एट किलोमीटर है। तो समुद्री मील या समुद्री भाग कितना है, वन पॉइंट एट किलोमीटर, यानी one point eight two four kilometre. ठीक है गाइज, तो ये सब आपने अपने नोट्स में लिखना है और याद करना है। ठीक है गाइज, और जो भी आप मुझको चेक कराना चाहते हैं तो व्हाट्सअप नंबर पर चेक करा दीजिए, मुझे तो बहुत अच्छी खुशी होगी। आपका लिखा हुआ देखकर नोट्स बनाएंगे तो मुझे बहुत ही गर्व होगा। ठीक है गाइज, मुझे दिल से दुआ निकलेगी कि जो भी आप वीडियो पढ़ें, वीडियो को देखें गाइज, उन्हें ऊपर वाला ईश्वर इतनी शक्ति दे, इतना ऊंचा ले जाए कि दुनिया की कोई भी ताकत रोक ना सके। ठीक है गाइज, और गाइज वीडियो बहुत मेहनत से बनती हैं तो इनको लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करते रहें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें वीडियो को। ठीक है गाइज, आगे चलते हैं।
हमारे देश की दक्षिणतम सीमा, तो देखिए हमारे देश की दक्षिणतम सीमा बंगाल की खाड़ी में छः डिग्री, यानी कि बंगाल की खाड़ी में छः डिग्री, ये देख रहे हैं आप छः डिग्री पैंतालीस मिनट, इसको हम जो कोमा लगा ऊपर से तो इसको मिनट पढ़ते हैं, ये डिग्री छः डिग्री पैंतालीस मिनट, यानी कि बंगाल की खाड़ी में जो हमारे देश की दक्षिणतम सीमा। तो देखिए देश की दक्षिणतम सीमा बंगाल की खाड़ी में छः डिग्री पैंतालीस मिनट उत्तर अक्षांश के साथ निर्धारित होती है। तो ये सीमा है, ठीक है गाइज। अब अब आपसे क्वेश्चन आ जाता है एक नंबर का कि भारत की दक्षिणतम सीमा कितने डिग्री है, यानी कि भारत की दक्षिणतम सीमा उत्तर अक्षांश के साथ कितने डिग्री पर निर्धारित है। तो छः डिग्री पैंतालीस मिनट, छः डिग्री साठ मिनट, छः डिग्री पचहत्तर मिनट, छः डिग्री अस्सी मिनट, ठीक है गाइज। ऐसा आपको कंफ्यूजन कर देंगे कौन, एग्जामिनर, कोई भी बोर्ड का एग्जामिनर हो, ठीक है, टेंथ क्लास हो, इलेवेंथ क्लास हो, या ट्वेल्थ क्लास हो, या होम एग्जाम हो, या आपका सपोज करिए कोई भी कंपटीशन हो, I S P C S, कोई भी कंपटीशन हो, ऑल यूनिवर्सिटी एग्जाम हो, तो गाइज वहाँ सब इस टाइप से ही क्वेश्चन आएंगे कि दक्षिणतम सीमा, भारत की दक्षिणतम सीमा जो खाड़ी में यानी कि उत्तर अक्षांश के साथ कितने डिग्री पर मिली हुई है, ठीक है गाइज। तो इसको कोई काट नहीं सकता। आइए हम इतने बड़े अक्षांशीय एवं देशांतरीय विस्तार के परिणामों का विश्लेषण करते हैं। तो इतने बड़े अक्षांशीय देशांतरीय विस्तार का परिणाम, परिणाम क्या होता है, यानी कि उसका रिजल्ट क्या निकलता है। तो गाइज परिणाम का मतलब रिजल्ट, ठीक है गाइज। आगे देखते हैं, यदि आप भारत के अक्षांशीय देशांतरीय विस्तार की गणना करें तो यह लगभग तीस डिग्री है। अब देखिए भारत का अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार दोनों मिलाकर गणना, अगर गणना करने के बाद आता है तो देखिए भारत का अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार गणना करने के बाद तो लगभग कितना है, तो तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री, चालीस डिग्री, ऐसा आपके ऑप्शन बन जाएंगे। तो कितना है गाइस, तीस डिग्री। जबकि उत्तर से दक्षिण तक इसकी वास्तविक दूरी, अब देखिए guys very very important question, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चल रहे हैं ज्योग्राफी के ये, और सभी कंपटीशन में अक्सर आते हैं, नेगलेक्ट मत करना, ठीक है गाइज। जो भी वीडियो को देखें पूरा देखें, अच्छे से सुनें, ठीक है गाइज। कहीं आपको कोई समझ में नहीं आता है तो मुझे कमेंट के द्वारा बताएं, यूट्यूब चैनल के द्वारा बताएं, व्हाट्सएप के द्वारा बताएं, या फेसबुक के द्वारा बताएं, ट्विटर के द्वारा, इंस्टाग्राम के द्वारा, लेकिन मुझे बताएं ज़रूर। तो गाइज मैं आपको भरपूर समझाने की कोशिश करूंगा, ठीक है गाइज। अपना समय, अपनी वाणी, अपना पैसा सब नष्ट करके मैं आपके लिए तैयार हूँ, ठीक है गाइज।
तो देखिए उत्तर से दक्षिण इसकी जो लंबाई है, यानी कि उत्तर से दक्षिण, तो देखिए उत्तर से दक्षिण जो लंबाई है भारत की, तो वो कितने किलोमीटर है? तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर। उत्तर से दक्षिण इसकी लंबाई देखते हैं, वो तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर। ठीक है गाइज, पूर्व से पश्चिम तक इसकी केवल दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर है। ये इसकी चौड़ाई है गाइज। ठीक है, तो लंबाई चौड़ाई ये भारत की दे रखी है आपको। अब इन दोनों को गुणा करने के बाद में जो आता है लंबाई चौड़ाई को, वो हमारा भारत का क्या आ जाएगा गाइज? क्षेत्रफल। तो क्षेत्रफल चाहे तो आप निकाल भी सकते हैं, या बत्तीस पॉइंट कुछ दशमलव आपके सामने दिया जाता है। ठीक है गाइज, तो ये आपकी लंबाई चौड़ाई हुई। दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। आगे देखते हैं इस अंतर का क्या कारण है। तो इनमें जो अंतर है यानी कि तीन हज़ार दो सौ चौदह है, ये दो हज़ार नौ सौ तैंतीस है, तो इनके अंतर का कारण क्या है, इसे जानने के लिए पुस्तक यानी कि हमको बुक, किताब, ठीक है, तो भूगोल में प्रयोगात्मक कार्य भाग एक, ठीक है गाइज। तो देखिए दो हज़ार छह के अक्षांश देशांतर समय के अध्याय संख्या तीन को देखें, तो हमें अध्याय संख्या तीन यानी कि आगे आएगा उसको देखना है। ठीक है गाइज, यह अंतर एक तथ्य पर आधारित है। तथ्य मीन्स फैक्ट। यह अंतर जो है एक फैक्ट पर आधारित है। ठीक है गाइज, ध्रुवों की ओर जाते समय दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी घट जाती है। अब क्वेश्चन आता है गाइज कि ध्रुवों की ओर जाते समय दो अक्षांतर रेखाओं के बीच की दूरी घटती है, बढ़ती है या स्थिर रहती है। ठीक है गाइज, या घटती बढ़ती नहीं है। तो ऐसा आपके विकल्प बन जाएंगे। डीपली I S P C S में अक्सर क्वेश्चन ऐसे ही आते हैं, आपको घुमा देते हैं। क्वेश्चन ज़्यादा बड़े नहीं होते हैं गाइज, ठीक है, लेकिन वो क्वेश्चन लेंदी होते हैं, उनकी लैंग्वेज बड़ी होती है और क्वेश्चन घुमाने वाले होते हैं। ठीक है, क्वेश्चन में से क्वेश्चन, क्वेश्चन में से आंसर, आंसर में से आंसर निकले होते हैं और क्वेश्चन में से क्वेश्चन। ठीक है गाइज, तो ध्रुवों की ओर जाते समय दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी घटती है, बढ़ती है या कम रहती है या स्थिर रहती है। तो गाइज दो अक्षांतर रेखाओं के बीच की दूरी, ध्रुव, तो ध्रुव कितने होते हैं? ध्रुव यानी कि ध्रुव होते हैं आपके दो, उत्तरी ध्रुव और नॉर्थ ध्रुव, वो सॉरी उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव। तो ध्रुव कितने हैं गाइज? दो, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव। ठीक है, नाइन्टी डिग्री दक्षिण, नाइन्टी डिग्री उत्तर। तो ये आपको याद हो गया होगा। ठीक है गाइज, कुछ तो जो है पढ़ते समय ही याद हो जाना चाहिए। जैसे हम किसी की मूवी देखते हैं, पिक्चर देखते हैं, कोई लड़की को नाचते हुए डांस करते हुए देखते हैं, हीरो हीरोइन को, तो उनको हम बड़ी गौर से देखते हैं, तो वो हमें उसका सीन बहुत दिनों तक याद रहता है। ठीक है, कैसे नाच रहे थे, कैसे डांस कर रहे थे, कैसे कूल्हे मटका रहे थे। तो गाइज प्लीज़ वैसे ही आपको वीडियो देखनी है और वैसे ही आपको ज्योग्राफी पढ़नी है। तो गाइज आपको क्वेश्चन मैं कहता हूँ कि आपके मन से, दिलों से, दिमाग से नहीं निकलेगा और एग्ज़ाम आते ही आपके सामने तुरंत टिक लग जाएगा, तुरंत नंबर आपके खाते में जुड़ जाएंगे। ठीक है गाइज, ये मेरा विश्वास है, माता रानी पे विश्वास रखिए। जबकि दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी हर जगह एक सी रहती है। अब देखिए देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी घटती चली जाती है और दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी हर जगह एक सी रहती है। अब क्वेश्चन आता है गाइज, आपने ज्योग्राफी पढ़ रखी है तो आगे क्वेश्चन आता है, कोई आपसे पूछ लेता है कि दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी घटती है, बढ़ती है, स्थिर रहती है या कोई परिवर्तन नहीं होता। तो आप सहजता से आंसर दे देंगे कि दो अक्षांशों के बीच की दूरी हमेशा एक जैसी रहती है, ना ही घटती है, ना ही बढ़ती है, ना ही स्थिर रहती है। दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। अब हमें ज्ञात करनी है तो देखिए कैसे करते हैं, आगे देखते हैं। तो गाइज आपके सामने ये बुक एलेवेंथ क्लास यानी कि ग्यारहवीं की ज्योग्राफी का फर्स्ट चैप्टर चल रहा है। ये किताब का फर्स्ट चैप्टर है, मैं आपको समझा रहा हूँ। ठीक है, आपके पास किसी के पास बुक नहीं है, कुछ नहीं है, तो कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है गाइज। आप तो केवल बस इसको देखिए, पढ़िए, नोट्स बनाइए, एक एक नंबर के क्वेश्चन पुटअप कीजिए। लॉन्ग क्वेश्चन जितने होंगे मैं आपको इसमें से कराऊंगा। अक्षांश रेखाओं के मानों से ज्ञात होता है कि भारत का दक्षिणी हिस्सा उष्णकटिबंधीय में और उत्तरी हिस्सा उपोष्ण कटिबंध अथवा कोष्ण शीतोष्ण कटिबंध में स्थित है। यानी कि भारत का दक्षिण जो दक्षिणी जो हिस्सा है, दक्षिण हिस्सा उष्ण कटिबंधीय में, उत्तरी हिस्सा उपोष्ण कटिबंधीय में। यानी कि कभी-कभी ये क्वेश्चन भी आ जाते हैं, दक्षिणी हिस्सा किस कटिबंध में है, तो दक्षिणी हिस्सा जो भारत का उष्ण कटिबंध में है, उत्तरी हिस्सा उपोष्ण कटिबंध में है अथवा कोष्ठीय शीतोष्ण कटिबंध में, यानी कि उत्तर में हमेशा सर्दी रहती है तो कोष्ठीय शीतोष्ण कटिबंध में स्थित है। गाइज अथवा का मतलब होता है या, दोनों नाम है। ठीक है गाइज, यही स्थिति देश में भू आकृति, जलवायु, मिट्टी के प्रकारों तथा प्राकृतिक वनस्पति में पाई जाने वाली भारी भिन्नता के लिए उत्तरदायी है। जैसे आप देखते हैं कहीं सेब होता है, ठीक है गाइज, कहीं आम अच्छे होते हैं, कहीं लीची होती हैं, जैसे रामनगर में लीची होती हैं, रामनगर उत्तराखंड रामनगर, और आपके चिलकिया है, नैनीताल है, ये ज़िले लीची उत्पादन करने वाले हैं, देहरादून है। लेकिन अन्य अन्य जैसे प्लेन्स में आएंगे तो वहाँ लीची का पेड़ उगता ही नहीं है। तो ये मिट्टी के भी कुछ खासियत बातें होती हैं, ठीक है गाइज। और जैसे चीड़ का पेड़ अक्सर उत्तराखंड में पाया जाता है, ठीक है गाइज। तो चीड़ से हमारा क्या निकलता है, लीसा। अभी हम अपने टॉपिक पे वापस आ जाते हैं, कम बैक देखिए। तो देखिए गाइज आगे चलते हैं। आइए अब हम देशांतरीय विस्तार और भारत के लोगों पर इसके प्रभाव का अध्ययन करते हैं। यानी कि देशांतरीय रेखाओं से जो हमारे भारतीय इंडियंस हैं उन पर क्या प्रभाव पड़ता है, इफेक्ट क्या होता है। देशांतर रेखाओं के मानकों मानकों से स्पष्ट होता है, यानी कि जो उनके देशांतर रेखाओं के मानक होते हैं तो स्पष्ट होता है कि इनमें लगभग 30 डिग्री का अंतर है। यानी कि देशांतर रेखाओं में जो अंतर होता है वो कितना रहता है गाइस, 30 डिग्री का अंतर होता है, जो हमारे देश के सबसे पूर्वी व सबसे पश्चिमी भागों के समय में लगभग दो घंटे का अंतर पैदा करता है। और देशांतर रेखाओं के जो अंतर के कारण ही हमारे देश में जो समय में अंतर होता है, यानी कि पश्चिम और उत्तर में जो है हमारे देश के पूर्वी सबसे पश्चिमी भागों के समय में लगभग, यानी कि देखिए पूरब में समय अलग होगा और पश्चिम में समय अलग होगा। तो गाइज एक बात आपको समझ में आ रही होगी कि जो हमारे देश का या किसी भी देश का जो समय में अंतर होता है तो वो किसके कारण होता है, देशांतर रेखाओं के कारण। देशांतर रेखाओं में जो अंतर पाया जाता है, ठीक है। और लगभग कितने का अंतर होता है, तीस डिग्री का अंतर होता है। देशांतर रेखाओं में कितने का अंतर होता है, तीस डिग्री का, ठीक है गाइस। तो पश्चिमी और पूर्वी समयों में हमारे देश का कितने का अंतर है, दो घंटे का। तो गाइज ये डीपली आपको पढ़ाया जा रहा है और डीपली आपको याद करना है, कोई भी क्वेश्चन आपका बच के नहीं जाएगा, ठीक है गाइज। आप भारतीय मानक समय से पहले ही परिचित हैं, तो भारतीय हमें मानक समय जो है, स्टैंडर्ड टाइम जो है, मेरिडियन है, उससे आप परिचित होंगे, आपके सामने आ जाएगा। मानक यामोत्तर का लग, का क्या उपयोग है, तो मानक यामोत्तर, यामोत्तर मतलब जिससे हम समय नापते हैं, ठीक है गाइज। मानक यामोत्तर का मतलब हम जिससे समय अपना नापते हैं या निर्धारित करते हैं, ठीक है गाइज। जब उत्तर पूर्वी राज्यों में जैसलमेर की तुलना में सूर्य दो घंटे पहले उदय होता है, यानी कि देखिए गाइज, जब उत्तर पूर्वी राज्यों में जैसलमेर की तुलना में सूर्य दो घंटे पहले उदय होता है, यानी कि देखिए उत्तर पूर्वी राज्यों में, यानी कि उत्तर साइड उत्तर दिशा चलेंगे और पूर्वी दिशा चलेंगे जहां सूरज हमारा निकलता है। तो जैसलमेर मतलब राजस्थान, की तुलना में सूर्य जो है दो घंटे पहले निकलता है। ठीक है गाइज, उत्तर दिशा और पूर्वी दिशा में दो घंटे पहले सूरज निकलता है। तो पूर्व में डिब्रूगढ़, इम्फाल, देश के अन्य भागों में स्थिति जैसलमेर, भोपाल अथवा चेन्नई में घड़ियां एक जैसा समय दिखाती हैं। ऐसा क्यों होता है? भारत के कुछ ऐसे स्थानों के नाम लिखिए जिनमें मानक यामोत्तर गुजरती है। यानी कि क्वेश्चन बहुत आता है गाइज, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बोर्ड एग्जाम के लिए भी, tenth class board exam, inter board exam के लिए भी। ठीक है गाइज, जैसे कि आप बीएससी कर लीजिए, एमएससी कर लीजिए, ठीक है, पीएचडी कर लीजिए, यानी कि साइन थीटा कोस थीटा, यानी कि sine theta plus cos theta बराबर क्या वन, तो ये वन ही रहेगा गाइज, चेंज नहीं होता है। यानी कि जो हमारे, जो हमारे क्या यानी कि गाइज जो हमारा वो होता है, यानी कि फॉर्मूले होते हैं वो हमेशा वही रहते हैं। तो वैसे ही भारत की यामोत्तर कहाँ कहाँ से गुजरती है, किन किन राज्यों से गुजरती है, तो हमेशा वही रहेंगे। आप इंग्लिश में पढ़ लीजिए, हिंदी में पढ़ लीजिए, बस इंग्लिश लैंग्वेज में कन्वर्ट हो जाएगा क्वेश्चन। ठीक है गाइज, और हिंदी में, हिंदी में ही रहेगा। तो आगे चलते हैं गाइज, देखते हैं। विश्व के देशों में आपसी समझ के तहत मानक यामोत्तर को सात डिग्री तीस मिनट देशांतर के गुणक पर चुना जाता है। यानी कि जो मानक यामोत्तरीय विश्व के देशों में आपसी समझ के तहत जो विश्व में वर्ल्ड में जो वर्ल्ड का जो समय नापा जाता है, तो मानक यामोत्तर को सात डिग्री तीस मिनट देशांतर के गुणक पर चुना जाता है। यानी कि जो विश्व का मानक यामोत्तर है गाइज, तो उसको हम जो चुनते हैं तो वो सात डिग्री, सात डिग्री तीस मिनट के देशांतर के गुणक पर चुनते हैं। यही कारण है कि बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी यामोत्तर को भारत का मानक यामोत्तर चुना गया है। अब देखिए भारत का यामोत्तर यानी कि क्या है, भारत का जो टाइम मेरिडियन है, यानी कि टाइम नापते हैं जिससे टाइम निर्धारित रेखा है, तो वो भारत की टाइम निर्धारित रेखा का नाम है बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी यामोत्तर को भारत की मानक यामोत्तर चुना गया है। तो बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी यामोत्तर मतलब देशांतर रेखा। ठीक है गाइस, तो आप याद रखेंगे कि भारत का समय किस रेखा से नापा जाता है, तो बयासी डिग्री तीस मिनट देशांतर रेखा से नापा जाता है या यामोत्तर रेखा से नापा जाता है। भारतीय मानक समय ग्रीनविच मध्य समय से साढ़े पाँच घंटे मिनट आगे है। और क्वेश्चन गुरुजी सॉरी गाइज, ये अक्सर board exam, competition exam, tenth class, twelfth class, twelfth class, eleventh class, all competition सभी में अक्सर आते हैं गाइज। ठीक है, तो देखिए भारत का समय यानी कि भारतीय मानक समय ग्रीनविच, ग्रीनविच मतलब वर्ल्ड के समय से कितना आ गया है। तो वर्ल्ड के समय से गाइज भारत का समय साढ़े पाँच घंटे आ गया है। कुछ देश ऐसे हैं जिनमें अधिक पूर्वी पश्चिमी विस्तार के कारण एक से अधिक मानक देशांतर रेखाएं हैं। उदाहरणतः संयुक्त राज्य अमेरिका में छः समय कटिबंध है। तो संयुक्त राज्य अमेरिका में कितने कटिबंध हैं? छः। यानी कि कुछ देश ऐसे हैं एक से अधिक मानक यामोत्तर का मतलब जो समय नापती रेखाएं हैं, समय जो जिनसे नापा जाता है, तो वो कुछ देशों में ज़्यादा हैं। ठीक है गाइज, जैसे कि आप संयुक्त राज्य अमेरिका में छः समय कटिबंध यानी कि छः देशांतर रेखाएं जिनसे समय नापा जाता है। तो ये क्वेश्चन भी बड़ा दिलचस्प क्वेश्चन है, रसीला क्वेश्चन है कि कुछ देशों में ज़्यादा यामोत्तर पाए जाते हैं। जैसे कि आपसे पूछ लेंगे संयुक्त राज्य अमेरिका में कितनी यामोत्तर हैं, तो संयुक्त राज्य अमेरिका में छः यामोत्तर हैं, यानी कि छः रेखाओं से समय मापा जाता है। ठीक है गाइज, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ऑल कंपटीशन के लिए। ठीक है गाइज, तो very important question all competition के लिए। तो आपने सारे क्वेश्चन नोट कर लेने हैं, अपने नोट्स बना लेने हैं अच्छे से, ठीक है, पॉइंट वाइज पॉइंट करके, और उसी में से लॉन्ग क्वेश्चन भी याद हो जाएगा क्योंकि ये बुक का पहला चैप्टर चल रहा है। ठीक है गाइस, आगे देखते हैं। देखिए भारत-स्थिति, भारत-स्थिति का मतलब मैंने आपको बताया है भारत की लोकेशन और स्थिति क्या है। तो देखिए गाइस, ये आपके सामने भारत का मैप आ रहा है। तो देखिए ये देशांत, पूर्वी देशांतर, ये देशांतर रेखाएँ और अक्षांश रेखाओं पे बना हुआ मैप आप देख रहे हैं। तो सबसे उत्तर में, भारत के सबसे उत्तर में श्रीनगर, जम्मू कश्मीर, ये यानी कि ये प्रदेश हमारे उत्तर में है। ठीक है गाइस, भारत राजनीतिक यानी कि ये जो मैप का अध्ययन कर रहे हैं हम, कैसा मैप है? मैप हमारे दो प्रकार के होते हैं, राजनीतिक और प्राकृतिक। ठीक है गाइस, तो ये राजनीतिक मैप है। हम तो राज राजनीतिक में देखिए देश, देश, दुनिया, स्टेट, इनका अध्ययन करेंगे और प्रकृति में हम प्रकृति के बारे में अध्ययन करते हैं। ठीक है गाइस, तो मैप में आगे चलते हैं, देखते हैं। तो उत्तर दिशा में आपने पढ़ लिया, उसके ठीक नीचे हमारा हिमाचल प्रदेश है, उसके ठीक नीचे ये शिमला हिमाचल प्रदेश की राजधानी है। जम्मू और कश्मीर की श्रीनगर राजधानी है, जो काले टिक लगे हैं ये राजधानियाँ दे रखी हैं। ये पाकिस्तान जो है गाइस हमारा पड़ोसी देश है, पाकिस्तान हमारा पड़ोसी देश है। और चीन, तिब्बत ये भी हमारे पड़ोसी देश हैं। ठीक है गाइस, अब देखिए हिमाचल प्रदेश से लगा हुआ सीमा, यानी कि सीमाएँ भी याद कर लेंगे मैप में से आप, ठीक है। तो पंजाब की राजधानी चंडीगढ़ है और हरियाणा की भी राजधानी चंडीगढ़ है, यानी कि हरियाणा और पंजाब की राजधानी एक ही है, क्या है? चंडीगढ़। और इनकी सीमाएँ शिमला और हिमाचल प्रदेश से लगी हुई हैं। उसके नीचे आ जाता है गाइज उत्तराखंड। उत्तराखंड की राजधानी है देहरादून। आपको दिख रहा होगा ये उत्तराखंड की राजधानी है देहरादून, ठीक है गाइज। उत्तराखंड पहाड़ी राज्य है। उत्तराखंड हमारे उत्तर प्रदेश से मिलकर, उत्तर प्रदेश से कट के बना हुआ है। क्वेश्चन आ जाता है उत्तराखंड किससे, किस प्रदेश से अलग हुआ, तो क्वेश्चन में आप आंसर में लिखेंगे उत्तर उत्तराखंड उत्तर प्रदेश से अलग हुआ है, ठीक है गाइज। अब देखते हैं गाइज, तो उसके नीचे हरियाणा आ जाता है। अब हरियाणा की जो सीमा है वो किससे मिली हुई है, तो हरियाणा की सीमा देखिए उत्तराखंड से, चंडीगढ़ से मिली हुई है, ठीक है गाइज। यानी कि चंडीगढ़ तो उसकी राजधानी है। उसके नीचे आ जाता है ठीक दिल्ली, ये दिल्ली देखिए तो दिल्ली, दिल्ली के ठीक नीचे है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की राजधानी है गाइज लखनऊ, ठीक है। इसके पड़ोस में हमारा पड़ोसी देश है नेपाल। ये सब भारत से ही कट के बने हैं, भारत का ही हिस्सा हुआ करते थे पहले। पाकिस्तान भी, यानी कि पाकिस्तान भारत से निकला, तिब्बत, चीन, तिब्बत, नेपाल, ये सब भारत के देश हैं, ठीक है, भारत के राज्य हुआ करते थे छोटे छोटे। तो देखिए नेपाल पड़ोसी देश, ठीक है। सिक्किम, अब ये सिक्किम देख रहे हैं आप, ये तो सिक्किम की राजधानी है गंगटोक, सिक्किम की राजधानी है गंगटोक। ये भूटान भी हमारा क्या है, पड़ोसी देश है। भूटान हमारा क्या है, पड़ोसी देश है। तो किन किन पड़ोसी देशों की सीमाएँ हमारे देश को छूती हैं, ये क्वेश्चन भी आता है। तो आप पड़ोसी देश लिखेंगे और उनकी सीमाएँ हमें किस देश के को छूती हैं। इसके आगे चलते हैं गाइस बिहार। तो देखिए बिहार की राजधानी है पटना है, यहाँ से राजधानी बिहार हो रही है, तो बिहार की राजधानी है पटना, ठीक है। झारखंड की राजधानी है, ये आगे आ जाते हैं रांची। तो झारखंड की राजधानी क्या है, रांची, ठीक है गाइस। थोड़ा सा पूरब को चल लेते हैं। तो देखिए अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है ईटानगर, असम की दिसपुर है, मेघालय राज्य की है शिलोंग, बांग्लादेश ये देश आ जाता है हमारा पड़ोसी देश है जो वाइट कलर में दिखाया हुआ। तो बांग्लादेश की राजधानी यानी कि ढाका, बांग्लादेश देश की राजधानी क्या है गाइस, ढाका। अगरतला और त्रिपुरा की राजधानी क्या है गाइस, अगरतला, ठीक है। और सिक्किम की राजधानी, मिजोरम की आइजोल। ये मिजोरम राज्य है तो मिजोरम ये सब पहाड़ी राज्य है। मिजोरम की राजधानी क्या है गाइज? आइजोल। ये दे रखी है आइजोल, ठीक है। ये कर्क रेखा। तो हमारे बे हमारे भारत के बीचों बीच से एक क्वेश्चन आएगा गुरुजी, गाइज आता है आपका अक्सर कंपटीशन में कि भारत के बीचों बीच से कौन सी रेखा गुजरती है। तो भारत के बीचों बीच से हमारी कर्क रेखा गुजरती है। कर्क रेखा कितने राज्यों से होकर गुजरती है तो ये आपको आगे नोट हो जाएगा। और राज्य यहाँ भी देख सकते हैं कितने राज्यों से निकलती है, यानी कि उसमें टच करती है। तो देखिए नागालैंड की राजधानी, ये नागालैंड राज्य आया कोहिमा, ठीक है। उसके नीचे आ जाएंगे म्यांमार, ये म्यांमार भी हमारा पड़ोसी देश है, ठीक है गाइज। नीचे आ गई बंगाल की खाड़ी। न्यू मूर द्वीप समूह भारत का कहाँ स्थित है? तो गाइज जब आपके सामने मैप आता है टेंथ क्लास, ट्वेल्थ क्लास और या होम एग्जाम यानी कि ग्यारहवीं में, तो उसमें आ गया अगर आपका न्यू मूर द्वीप समूह दर्शाइए मैप में, तो न्यू मूर द्वीप समूह ये बंग, बंगल बांग्लादेश के आसपास ये नीचे को, जहाँ आपका बंगाल की खाड़ी उसके ठीक नीचे है न्यू मूर द्वीप समूह। द्वीप समूह का मतलब है बहुत सारे छोटे छोटे द्वीप होते हैं, यानी कि बहुत सारे घरों से मिलकर एक द्वीप बना होता है, तो उसको हम समूह का नाम दे देते हैं, ठीक है गाइज। अब ये आ जाइए इधर, ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर है, ठीक है। छत्तीसगढ़ की रायपुर है, मध्य प्रदेश की ये राजधानी भोपाल है, ठीक है गाइज। राजस्थान की जयपुर है, ठीक है। गुजरात की राजधानी है गांधीनगर, गुजरात की गांधीनगर है, ठीक है। दमन, दादर, नागर हवेली, सिलवासा, ये हमारे क्या है, भारत के द्वीप समूह है, यानी कि दमन की, दमन की है, दादर की द्वीप समूह, ये नागर हवेली, इनकी सिलवासा ये राजधानी है। महाराष्ट्र की राजधानी देखिए बम्बई। अब आपसे कोई पूछता है बम्बई कहाँ बसा है, तो बम्बई, बम्बई अरब सागर के किनारे बसी हुई है। तो बम्बई कहाँ बसी हुई है? अरब सागर के किनारे, ठीक है गाइज। और महाराष्ट्र की राजधानी है। गोवा, गोवा भी समुद्री किनारे का देश राज्य है, सॉरी। तो गोवा की राजधानी है पणजी। उसके बाद कर्नाटक, कर्नाटक, कर्नाटक की राजधानी है बेंगलोर। आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश, ठीक है गाइज, आंध्र प्रदेश की राजधानी है हैदराबाद। तेलंगाना, अब ये आंध्र प्रदेश में से ही कट के कौन सा बना है? तेलंगाना। यमुना पादुचेरी, याना पादुचेरी, ये ठीक है आंध्र प्रदेश। आगे देखते हैं ये बंगाल की खाड़ी है, ये सब क्या है? बंगाल की खाड़ी, यानी कि यहाँ सब क्या रहता है? पानी पानी रहता है, ठीक है गाइज। यहाँ क्या रहता है सब में? पानी रहता है, जल। और अरब सागर, ये इधर अरब सागर है, तो अरब सागर में भी हमेशा जल रहता है। कभी कभी बम्बई में भी प्रवेश कर जाता है अरब सागर की लहरें, ठीक है गाइज।
माहे पादुचेरी, ये माहे पादुचेरी है। केरल, केरल की राजधानी है तिरुवनंतपुरम, तिरुवनंतपुरम लिखा केरल। केरल भी समुद्री राज्य है, यानी कि समुद्र के किनारे राज्य है। केरल बहुत सुंदर प्रदेश है। इंडिया में सबसे ज़्यादा साक्षरता दर, सबसे ज़्यादा साक्षर महिलाएं पुरुष कहाँ हैं गाइस? केरल में। अगर क्वेश्चन आता है आपको सबसे ज़्यादा साक्षरता दर पुरुष महिलाओं की कहाँ है, तो केरल में। केरल की राजधानी क्या है? तिरुवनंतपुरम। ये हमारे कवरत्ती लक्षद्वीप समूह, तो देखिए कभी कभी क्वेश्चन आता है लक्षद्वीप समूह भारत के किस साइड में है, बंगाल की खाड़ी में या अरब सागर में? तो आपको ध्यान रखना लक्षद्वीप समूह अरब सागर में स्थित है, यानी कि अरब लक्षद्वीप समूह कहाँ स्थित है? अरब सागर में। ठीक है गाइस, अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं ये इस लाइन से दिखाई गई हैं, डॉट डॉट, मोटी लाइन छोटी लाइन, राज्य सीमाएं इससे दिखाई गई हैं। ठीक है गाइस, और ये हमारे अंडमान निकोबार द्वीप समूह दिखाए गए हैं। तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह भी कहाँ है? ये बंगाल की खाड़ी में है। ठीक है गाइज, अंडमान निकोबार द्वीप समूह कहाँ है? अंडमान बंगाल की खाड़ी में है। पोर्ट ब्लेयर ये यहाँ इनकी राजधानी है। ये छोटे छोटे डॉट डॉट जो दिखाए गए हैं ये सब द्वीप समूह है, छोटे छोटे काले काले से। ठीक है गाइज, ये हमारा स्केल दिखाया गया है जीरो से दो सौ, चार सौ, छः सौ किलोमीटर, यानी कि इनके बीच में कितने किलोमीटर का अंतर है, तो ये स्केल बना लिया है हमने। ये राज्य सीमा दिखाई गई है, छोटे छोटे राज्यों की जो है डॉट डॉट दे, ये देख रहे हैं, तो ये हमारी राज्य सीमा है, ये अंतर्राष्ट्रीय सीमा दिखाई गई है। ठीक है गाइज, तो आगे चलते हैं। श्रीलंका ये भी हमारा पड़ोसी देश है। और हमारा भारत किस महाद्वीप के या किस महासागर के शीर्ष पे स्थित है, यानी कि बसा हुआ, तो हमारा देश हिंद महासागर के शीर्ष पे स्थित है। हमारा देश किस महासागर के शीर्ष पे स्थित है? तो हिंद महासागर के शीर्ष पे स्थित है। गाइज अक्सर क्वेश्चन आते हैं, ऑल कंपटीशन में आते हैं, ऑल एग्जाम में आते हैं, बोर्ड एग्जाम हो, कंपटीशन एग्जाम हो, रेलवे हो, एसएससी हो, आईएएस हो, पीसीएस हो, सभी में अक्सर आते हैं क्वेश्चन। ठीक है गाइज, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, नोट जून 2014 में तेलंगाना भारत का उनतीसवां राज्य बना। इसकी राजधानी हैदराबाद है। तेलंगाना की भी राजधानी हैदराबाद है और आंध्र प्रदेश की राजधानी भी गाइज हैदराबाद है। और हैदराबाद तेलंगाना जो राज्य बना है यानी कि जून 2014 में, डेट याद रखनी है, तेलंगाना कब बना? जून 2014 में। ठीक है, क्वेश्चन आ जाता है तेलंगाना जो राज्य भारत का बना कौन सा राज्य था? उनतीसवां, अट्ठाईसवां, सत्ताईसवां, छब्बीसवां। ये क्वेश्चन भी आपका पुटअप हो जाता है। तो तेलंगाना उनतीसवां राज्य बना, इसकी राजधानी क्या है? हैदराबाद। ठीक है गाइज, तो देखिए आज के लिए इतना ही काफ़ी है। इलेवेंथ क्लास का ये सिलेबस मैंने स्टार्ट किया है, इलेवेंथ क्लास, ट्वेल्थ क्लास का भी चलेगा और टेंथ का भी बराबर चलेगा, ठीक है गाइज। कभी-कभी समय नहीं मिलता है, उसके लिए कष्ट के लिए मैं सॉरी, लेकिन वीडियो हमेशा आपको अवेलेबल होंगी। और गाइज प्लीज़ चैनल को, वीडियो बहुत मेहनत से बनाई जाती हैं, प्लीज़ गाइज मेरा गला सूख जाता है, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना गाइज, और अच्छे मार्क्स लाना, सारे कंपटीशन आप पास करना और देश की सेवाएं करना, अच्छे पदों पर आप नौकरी करना, ठीक है गाइज। तो जय हिंद, जय भारत।